हेलो दोस्तों, तो मैं अंशुमान स्वागत करता हूं आपका इस वीडियो लेक्चर में। इस वीडियो लेक्चर में मैं डिस्कस करने वाला हूं कि स्ट्रेटजी आपकी क्या होनी चाहिए आने वाले IIT JAM एग्ज़ाम के एग्ज़ाम के लिए, ठीक है ना। तो ये वीडियो थोड़ा सा लंबा हो जाएगा, ठीक है ना, क्योंकि इसमें मैं थोड़ा सा मोटिवेशन पार्ट भी ऐड करूंगा और स्ट्रेटजी भी बताऊंगा कि उस स्ट्रेटजी को मोटिवेशन से कैसे ऐड करके आप अच्छा रिजल्ट ला सकते हो, ठीक है ना। तो ध्यान से जो मैं चीज़ें बोलूँ उसको अगर आप आपके आपके लाइफ से, आपके लाइफ स्टाइल से अगर कनेक्ट हो तो मुझे ज़रूर बताना, ठीक है ना। तो आइए देख लेते हैं। तो पहले थोड़ा बहुत मोटिवेशन के बारे में बात कर लेते हैं। अभी क्या है कि हम, मैं ये मानता हूँ कि जो लोग इलेवन ट्वेल्थ में साइंस स्ट्रीम में जाते हैं, ठीक है ना, साइंस स्ट्रीम का मतलब कि अगर वो फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स वगैरह से अगर वो क्या कर रहे हैं इलेवन ट्वेल्थ, ठीक है ना, बायो भी उसमें इंक्लूड कर लेते हैं। तो अगर साइंस स्ट्रीम से वो इलेवेंथ और ट्वेल्थ करते हैं, ठीक है, तो मोस्ट ऑफ दी जो स्टूडेंट्स हैं उनका ये आ, मतलब ये आप कह सकते हो कि ये उनका एक ड्रीम होता है सेवेंटी टू एटी परसेंट का कि आ, मुझे आईआईटी जाना है, ठीक है ना। या तो ये कह सकते हो कि आसपास का इन्फ्लुएंस ही वैसा है कि आईआईटी में जाना है, ठीक है ना, या कुछ का तो मतलब सच में होता है कि हाँ यार मुझे आईआईटी ही जाना है। वो लोग आईआईटी जेईई की तैयारी करते हैं और मतलब कई तरह से कोशिश करते रहते हैं कि हाँ यार मुझे आईआईटी जाना है, आईआईटी जाना है, बीटेक करना है, काइंड ऑफ, ठीक है ना। अभी नहीं हो पाती फिर और ज़्यादा परेशान हो जाते हैं कि यार मैंने इतनी मेहनत की, अभी कुछ नहीं हो रहा है, ठीक है। तो कहीं से बीएससी वगैरह करके और वन डे एग्ज़ाम्स की तैयारी करते हैं। वन डे एग्ज़ाम मतलब कि एक आपने एग्ज़ाम दिया, आपका थोड़ा बहुत इंटरव्यू हुआ और आपको नौकरी मिल गई, उसकी तैयारी में लग जाते हैं। लेकिन अभी क्या है ना कि iit jam आपको आईआईटी में जाने का दूसरा मौका देता है और आपने जो मेहनत की है उसको यूज करके आप इसमें और अच्छा कर सकते हो, ठीक है ना। आपको बताता हूँ, जैसे मान लीजिए आपने क्या किया, आपने तैयारी की, आपका कहीं सिलेक्शन नहीं हुआ, ठीक है ना। अभी सेवेंटी एट्टी परसेंट अगर मैं ये मान लूँ कि आईआईटी में जाना चाह रहे हैं तो सबका होगा नहीं, उसमें से टेन परसेंट का ही होता है, बाकी सेवेंटी क्या करते हैं इधर उधर कुछ और करने लग जाते हैं, ठीक है ना। मैं ये मान लेता हूँ कि उसमें से थर्टी परसेंट लोग बीएससी करते हैं। आपने बीएससी की किसी भी सब्जेक्ट से फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स, बायो, ठीक है, अभी आपको आईआईटी जाना है तो अभी क्या करना पड़ेगा, तो उसके लिए एक सेकेंड चांस जिसको आप लोग कहते हो iit jam, मतलब कि आपने अंडर ग्रेजुएशन कहीं से भी की हो, आपका अगर स्कोर 55% या सिक्सटी फाइव, सिक्सटी से ऊपर है, ठीक है ना, पॉसिबली इतना रखिए कि सिक्सटी परसेंट से ऊपर हो, फिफ्टी फाइव परसेंट से ऊपर होगा तब भी चल जाता है, ठीक है। तो क्या करना है आपको, आपने कहीं से भी बीएससी की है, ठीक है, बैचलर्स डिग्री आपने कहीं से भी की है, बीटेक आपने कहीं से भी की है, ठीक है, आपको पोस्ट ग्रेजुएशन अगर आपको करना है, आपको साइंस में ही आगे कुछ करना है, रिसर्च वगैरह करना है या साइंस को ही कुछ आगे लेके जाना है, तो फिर पोस्ट ग्रेजुएशन के लिए एक एग्ज़ाम आता है जिसका नाम है iit jam. अभी थोड़ा कम हाइप पे है, बीस तीस हज़ार फॉर्म ही भरे जाते हैं हर साल, ठीक है ना, क्योंकि फॉर्म का पैसा भी बहुत ज़्यादा है, ऐसा मैं मान सकता हूँ। लेकिन धीरे धीरे इसका हाइप बढ़ रहा है, ठीक है। आगे आने वाले ईयर्स में मुझे ऐसा लगता है कि काफ़ी अच्छे नंबर ऑफ़ स्टूडेंट्स इसमें भी आने लगेंगे, जैसे गेट वगैरह के एग्ज़ाम में आते हैं, ठीक है। तो ये iit jam एग्ज़ाम ऐसा है कि अगर आप इसको देते हो, ठीक है ना, इसमें लिखा देखो आईआईटी, आईआईटी के मतलब तो समझ ही रहे सब लोग, जैम का मतलब है जॉइंट एडमिशन टेस्ट, ठीक है ना। आप ये एग्ज़ाम देते हो, इसमें आप अच्छी रैंक लाते हो, जो कि बहुत ही ज़्यादा ईजी है अगर आप सही से मेहनत करते हो, ठीक। तो तो फिर आपको आईआईटी मुंबई, आईआईटी मतलब जितने भी आईआईटी आपने पूरे इंडिया में देखा है, आप कहीं पे भी एडमिशन लेके M.Sc वहाँ से परस्यू कर सकते हो, ठीक है ना। तो ये हो गई आईआईटी iit jam की थोड़ी सी बड़ाई, ठीक है। अभी आपके पास मोटिवेशन क्या है, जैसे मान लो कि आ, मुझे, मैं हूँ, मुझे आईआईटी चाहिए, क्यों चाहिए ये बताओ, ठीक है ना। कुछ लोग हैं जिनको ये चाहिए यार मुझे सीखना है आईआईटी में, अगर मैं जाऊंगा तो बहुत सारी चीज़ें सीख पाऊंगा, क्योंकि आप ये देखिए ना कि आप जैसे जैसे बड़े कॉलेजेस से नीचे आते जाओगे आपको फ़र्क खुद ही लगेगा। मैं खुद बता रहा हूँ अपना एग्जांपल कि आ, मैंने, जैसे मैं अभी आइसर में हूँ, ठीक है ना, तो मैंने यहाँ के टीचर्स और DU के टीचर्स और अपने जो स्टेट के जो कॉलेजेस हैं वहाँ के टीचर्स, सारे टीचर्स का मैं मतलब ऐसा है कि मैंने उनसे बात की है, उनसे थोड़ा बहुत डिस्कस किया है, ठीक है। तो आप खुद ही बात करोगे ना, आपको एक डिफरेंस पता चलेगा कि उनकी थिंकिंग में या उनसे आप कोई क्वेश्चन करते हो तो फिर कैसा डिफरेंस है, ठीक है। तो ये आप अगर जानना चाह रहे हो, ठीक, तो फिर आपको आईआईटी या रिसर्च सेंटर्स में से M.Sc करनी चाहिए या पोस्ट ग्रेजुएशन करना चाहिए, ठीक है ना। जैसे मैं बात करूँ यूनिवर्सिटीज़ की, अभी यूनिवर्सिटीज़ के जो टीचर्स हैं और आपके जो कॉलेज के जो रीजनल कॉलेज हैं आपके, ठीक है ना, वहाँ के जो टीचर्स हैं, दोनों में ज़मीन आसमान का अंतर होगा। ये आप लिख के ले लीजिए, आप कभी भी जाओगे आपको पता चलेगा, ठीक है भाई साहब। तो ये हो गई पहली चीज़। दूसरी चीज़ ये है कि अभी मुझे आईआईटी में जाना है, वहाँ करना क्या है, ठीक है। वहाँ जाओगे ना, एक एक जो इन्वायरमेंट मिलेगा ना आसपास का, वो बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग होगा। मतलब ऐसा होगा कि जैसे मान सकते हो आपकी मैं कुछ सोच रहा हूँ, मैंने अपना विचार दिया तो चार लोग और उसमें कुछ विचार देंगे, पता नहीं वो सही है या गलत है, वो तो बाद में डिसाइड होगा, लेकिन ये है ना कि वहाँ पे लोग डिस्कशन में पार्ट लेना चाहते हैं, समझ रहा है। वहाँ एक तो एक तो कैंपस बहुत अच्छा मिलेगा, मतलब वैसा कैंपस तो देखेगा कहेगा यार इतना इतना पैसा है अपनी सरकार के पास, ठीक है ना। तो ऐसा ऐसा तुझे लगेगा क्योंकि बहुत बड़ा कैंपस, इतने ज़्यादा लोग और सब एक से बढ़कर एक इंटेलेक्चुअल लोग, ठीक है ना। तो उनसे डिस्कस करेगा तो, तो मतलब तुझे खुद ही लगेगा यार कि आ, मैं जो है ऐसा और और अच्छा करूं जिससे और मैं आगे जा सकूं, ठीक है ना। तो iit jam के माध्यम से जो लोग बीएससी कर रहे हैं, ठीक है, उनके लिए बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है कि पोस्ट ग्रेजुएशन आप एक बार M.Sc जो है आईआईटी से करें, ठीक है ना। जिनको साइंस स्ट्रीम में कुछ करना है, जिनके पास थोड़ा सा टाइम है, जिनके पास नहीं है, थोड़ा फैमिली प्रेशर है कि नहीं भैया मुझे आ, मुझे M.Sc करके सीधा जॉब चाहिए, तो उसके लिए भी iit jam में काफ़ी सब्जेक्ट्स हैं जो कि जॉब ओरिएंटेड हैं। जैसे आ, आप M.Sc अगर जियो फिजिक्स से करते हो तो वो जॉब ओरिएंटेड है, ठीक है ना। तो आप जियो फिजिक्स से करके और आप जॉब ले लीजिए। अगर आपको सिर्फ रिसर्च करनी है, आपको देखना है कि साइंस में हो क्या रहा है, आपको फिजिक्स में कुछ आगे देना है कि यार मैं मैं रहूं या ना रहूं, लेकिन वो जो वो जो मैंने दिया है वो मैं पचास साल बाद भी लोग उसको पढ़ें कि हाँ यार पचास साल पहले ये ये काम हुआ था, ठीक है ना। उसमें अगर आप अपना कंट्रीब्यूशन देना चाहते हो तो M.Sc, आईआईटी या रिसर्च सेंटर या सेंट्रल यूनिवर्सिटी से करने की कोशिश करें, ठीक है ना। ये आपको करना ही चाहिए, ठीक भाई साहब। तो अभी मैंने बताया कि iit jam क्या है, आपको क्या दे सकता है, ठीक है। और iit jam के बाद आपको बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें आपको वेट कर रही हैं, ठीक है। जो I T I T JEE mains वगैरह की तैयारी करके आए हैं, मैं आपको बताया, मैंने किसी ना किसी वीडियो में ज़रूर बताया कि थर्टी टू फोर्टी परसेंट जो सिलेबस आपका है वो ट्वेल्थ का ही है, उसमें कुछ बदला नहीं है। अगर आप वो करके आए हो तो यहाँ पे थर्टी फोर्टी परसेंट आपको नहीं मेहनत करनी पड़ेगी। जो शुरू ही अभी से कर रहे हैं, बीएससी की तैयारी से ही कर रहे हैं, ठीक है ना, बीएससी में उन्होंने एडमिशन लिया, अभी से ही तैयारी शुरू कर रहे हैं, उनको ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी, ठीक है भाई साहब। तो अभी क्या है कि मान लीजिए आपने ये वीडियो देखा और आपको अभी से मन किया कि नहीं यार मुझे अभी तैयारी करनी है, तो सबसे पहली बात तो नोटिफिकेशन आ गया है, ठीक है, iit jam का फॉर्म रिलीज हो गया है, आप लोग भर सकते हो, ठीक है। उसको आप जाइए भरिए, देखिए क्या क्या चीज़ें उसमें लग रही हैं, सब कुछ लगाइए, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया वगैरह सब कुछ उसमें दिया गया है, उसको आप देख सकते हो। ये इस वीडियो के नीचे लिंक डाल दिया जाएगा, आप वहाँ से भी सर्च कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है।
अभी क्या करना है स्ट्रेटेजी के लिए मैं बताऊं तो अगर अभी से आप तैयारी अपनी शुरू कर रहे हैं तो क्या करो कि सबसे पहले यार सिलेबस होना चाहिए। अभी आपके पास टाइम है, चार पाँच महीने टाइम है, तो सिलेबस उठाइए, उसमें देखिए कि कौन कौन से सब्जेक्ट्स हैं, कौन कौन से टॉपिक्स हैं जो आपको आते हैं, जो नहीं आते हैं, ठीक है ना, उनका एक चार्ट बना लीजिए, ठीक। अब क्या करिए कि तैयारी शुरू करने के लिए दो तीन सब्जेक्ट एक साथ ही उठाइए, ठीक है, और दिन भर में दो तीन सब्जेक्ट पढ़िए, ठीक है भाई साहब। मेरा ये रहता है, मेरा ये मानना कि थ्री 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 रूल, ठीक है ना, ये एक रूल आपको फॉलो करना चाहिए। क्या करना चाहिए, तीन तीन घंटे के तीन इंटरवल आप बनाइए, ठीक है ना। इन तीन घंटे में जैसे मान लीजिए आपने 1.5 आवर्स पढ़ा, अगर आपने, ठीक है ना, कुछ पढ़ा है, आ, कोई कॉन्सेप्ट सीखा है, उसको आप डेढ़ घंटे में सीखिए। तीस मिनट आप आराम कर सकते हो, इधर उधर घूम सकते हो, खा पी सकते हो कुछ, ठीक है, क्योंकि लगातार तो पढ़ना ऐसा मुश्किल है, ठीक। तो डेढ़ घंटे आपने पढ़ा, तीस मिनट आपने ब्रेक ले लिया, या आपने पैंतालीस मिनट पढ़ा, पंद्रह मिनट ब्रेक लिया, फिर पैंतालीस मिनट पढ़ा, फिर पंद्रह मिनट ब्रेक लिया, ठीक है ना। बाकी बचा जो एक घंटा है उसमें आप क्या करें, इस जो कॉन्सेप्ट यहाँ पे पढ़ा है उस पर क्वेश्चंस लगाएं, ठीक है। ये जो रूल है तीन तीन घंटे वाला, ये आप अलग अलग तीन सब्जेक्ट्स के लिए करेंगे रोज़, ठीक। और ये आपको करना है वीक में छः दिन। सातवें दिन क्या करना है, सेवेंथ डे आपको क्या करना है, जो आपने यहाँ पे पढ़ा है, जो आपने notes बनाई है, ठीक है, अगर आप notes नहीं बनाना चाहते तो यहाँ पे जो पढ़ा है वो आपको टॉपिक्स वगैरह पता होंगे। सेवेंथ डे वीक के उसको क्या करो, आप रिवाइज करो, और जो क्वेश्चंस आप यहाँ पे लगाए हो उसको रिवाइज करो, और इन सारे टॉपिक्स को मिला के, इन तीनों सब्जेक्ट के जितने भी टॉपिक आपने पढ़े हैं उनको मिला के जितने भी क्वेश्चन लगा सकते हो उस सेवेंथ डे लगाओ, ठीक है ना। फिर आप अगले वीक में जाओ, फिर आप ऐसे ही करो रिवीजन। ये जो सेवेंथ डे मैंने रिवीजन बताया, अगर आप ये नहीं कर रहे हो, बाकी सिक्स्थ डे ये कर रहे हो, फिर आप अगले हफ्ते यही कर रहे हो, तो आप ये जान लीजिए आप डेढ़ दो महीने बाद ये खुद ही रियलाइज़ करेंगे कि आपने जो पढ़ा है वो आपको कुछ नहीं आता, ठीक है ना। तो अगर आप रिवीजन नहीं कर रहे हो तो भूल जाना कि सिलेक्शन होगा, रिवीजन आपको करना ही है, ठीक है। ये मतलब ये आप जान लीजिए ब्रह्मास्त्र है कि आपको रिवीजन आपने नहीं किया, आप कम पढ़ो चलेगा, लेकिन उसका रिवीजन करते चलो टाइम टू टाइम, ठीक है भाई साहब। तो ये आपको करते रहना है, और लगातार दो तीन सब्जेक्ट उठा के अगर आप चलते हो और एक दो महीने में उनको ख़त्म कर देते हो, फिर तीन सब्जेक्ट उठाते हो, फिर उनको ख़त्म कर देते हो, ऐसे करते करते IIT jam का जो एग्ज़ाम है वो आता है आपका फरवरी में, ठीक है ना। तो ये कोशिश करिए कि दिसंबर एंड तक आपका जो सिलेबस है वो ख़त्म हो जाए चार पाँच महीने में, ठीक है ना।
तो अगर आप दिसंबर एंड तक सिलेबस अपना ख़त्म कर लेते हो, मस्ती वस्ती थोड़ा साइड में करके, ठीक, तो आप जनवरी में क्या करो, सारे सब्जेक्ट जितने आपने पढ़े हैं उसको आप क्या करो, रिवाइज करो, ठीक। पहली चीज़ ये हो गई। दूसरी चीज़ ये करो कि जो आपका Test series है, ठीक है ना, जनवरी में आपको Test series खरीद ही लेनी किसी भी कोचिंग इंस्टीट्यूट की, मैं अपनी नहीं कहूँगा, ठीक है ना। हम लोग 99 Test series देते हैं, ठीक है ना। अगर आपको वो चाहिए तो आप ले सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर आपको नहीं लेना किसी भी कोचिंग का आपको लेना तो आप ले सकते हो, लेकिन जनवरी में Test series एक परचेज ज़रूर कर लो, ठीक। और जनवरी में सिर्फ Test series दो और रिवीजन करो। ये मैं बता रहा हूँ, ये मतलब अभी से तैयारी करने का एक बहुत अच्छा गोल्डन टाइम है। आपने नहीं शुरू की तैयारी फरवरी से या मार्च से, कोई दिक्कत नहीं है। अभी से अगर शुरू कर ले रहे हो और थोड़ी सी ईमानदारी उसमें डाल दे रहे हो, ठीक है ना। अगर आप अपने काम के प्रति ईमानदार रहोगे, ऑनेस्ट रहोगे ना, आपको रिजल्ट हंड्रेड परसेंट मिलेगा, ठीक है। मैं एक यहाँ पे एक और अनाउंसमेंट आप कहते हो, एक नोट पॉइंट डालना चाह रहा हूँ, ठीक है, कि जिसने भी, ठीक है, ये मैं लिख के मतलब मैं बोल दे रहा हूँ, इसको आप अलग से क्लिप काट के रख सकते हो। जिसने भी पूरे जो भी लोग तैयारी करेंगे, वो हमारे कोचिंग के हों या ना हों, जो भी सुन रहा है, जो भी लोग इस रूल को फॉलो कर रहे हैं, रिवीजन कर रहे हैं और एंड में Test series लेके कम से कम मिनिमम पंद्रह Test series फुल लेंथ की सॉल्व कर रहे हैं, ठीक है ना, और एग्ज़ाम दे रहे हैं, और वो मान लेता हूँ मैं कि उनकी रैंक नहीं आती, मतलब कि मैं ये एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि जो इतना करेगा, इतनी टेस्ट देगा, मिनिमम उसकी रैंक जो आ सकती है वो 400 रैंक से कम ही आएगी, ठीक है। आप इतना किए, ठीक, ईमानदारी से मैं बता रहा हूँ, इतना आप किए, ये आपने Test series लगाई और आपकी अगर इतनी रैंक नहीं आए तो आप मुझसे आना, मुझे मैसेज करना, मेरे इस वीडियो के नीचे कमेंट करना कि सर आपने जो बताया था वो नहीं हुआ, ठीक है। मैं बता रहा हूँ, मैं ये यूट्यूब प्लेटफॉर्म ही छोड़ दूँगा, ठीक है ना। ये इतना ज़्यादा रिलायबल है, मतलब मैं बता रहा हूँ ना, अगर आपने इतना किया तो आना ही है, ये तय है। लेकिन हाँ, ऑनेस्टी से बताना, ऐसा नहीं कि मतलब आज ही वीडियो देखे आज ही लिखे सर मैंने किया था और नहीं आया, तब नहीं माना जाएगा, ठीक है ना। ईमानदारी से थोड़ा सा भरोसा करते हुए, क्योंकि मैं पूछूंगा कि आपने अगर इतना किया है तो आपको क्या क्या चीज़ें आनी चाहिए, ठीक। तो अगर आप इतना करते हो और तब भी आपको रिजल्ट नहीं मिल, मिलता तो आप मुझसे बताना ज़रूर, हो ही नहीं सकता कि आपको रिजल्ट ना मिले। तो मैं ये बता रहा हूँ हंड्रेड परसेंट सक्सेस, मतलब ऐसा है कि हंड्रेड परसेंट आपको फ़ायदा मिलेगा ही मिलेगा। कुछ लोग ये पूछते हैं कि सर मैं दिन में पढ़ूँ या रात में? भैया चाहे जब पढ़ो, पढ़ने का कोई टाइम डिसाइड नहीं है। अगर आप दिन में पढ़ना चाह रहे हो दिन में पढ़ो, रात में पढ़ना चाह रहे हो आप रात में पढ़ो। बस ये करना कि जब एग्ज़ाम आ जाए तो एग्ज़ाम देख लेना कब से कब तक है, उसके बीच में सोने की आदत मत डालना, ठीक है। जैसे सुबह का नौ बजे से बारह बजे तक एग्ज़ाम है, आपकी आदत है कि मैं ग्यारह बजे सुबह उठता ही हूँ, तो ये थोड़ा फिर बदलना पड़ेगा आपको, ठीक है। तो इन आदतों को बाद में सही कर लेंगे, पहले अभी आप दिन में पढ़ रहे हो आप दिन में पढ़ सकते हो, रात में पढ़ रहे हो आप रात में पढ़ सकते हो। लेकिन एक चीज़ ध्यान में रखना कि अगर आपने ये पाँच छः महीने सही से इन्वेस्ट कर दिए अपने, तो आगे वाला जो टाइम आएगा वो बहुत अच्छा आएगा, ठीक है ना। ये मैंने एक्सपीरियंस किया है, मैं जानता हूँ कि इसके लिए मतलब, और कुछ लोग कहेंगे यार मेरे घर में सर ये दिक्कत है, वो दिक्कत है, ये दिक्कत है। भैया दिक्कत सबके घर में होती है, ऐसा नहीं है कोई यहाँ पे इस अर्थ पे कोई ऐसी फैमिली, मतलब जैसे होता है ना कि लाइफ हमेशा ऐसे चलती है, ऐसे साइन कर्व है, कभी अच्छा टाइम आएगा बुरा टाइम आता ही है, वो सबके जीवन में आता है, ठीक है ना। अगर तुम यही देख के नहीं पढ़ाई लिखाई कर रहे हो, कुछ अलग काम करने में लग जा रहे हो, तो वो आपकी दिक्कत है, आपको नहीं करना ऐसा। बहुत सारे ऐसे लोग हैं, मैं आपको बताता हूँ कुछ, मतलब कुछ रियल इंसिडेंट्स बता देता हूँ कि कुछ लोग हैं कि आ, ऐसा अब मॉडर्न ज़माना आ गया है, सबको गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड बनाने हैं अपने अपने, ठीक है ना। अभी क्या होता है कि उसमें उसमें टाइम गंवाएंगे, उनको बातें कर रही हैं बिना मतलब की बातें, ठीक है ना। मैं ये कह रहा हूँ कि आप गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड बनाइए, इसमें कोई दिक्कत नहीं, बस ये है कि ऐसा बनाइए ना कि जो जो आपको कंस्ट्रक्ट करे, डिस्ट्रक्ट ना करे, ठीक है ना। आपको बनाए वो, ऐसा नहीं है कि मतलब यार आ, क्या ही बना रहा है, बनाना कुछ और है, ठीक है ना। तो ये थोड़ा सा मतलब ऐसा बच के एक एक सही पार्टनर चुनिए जिसके साथ आप, जिससे आपका इंटेलेक्चुअल जो लेवल है वो मैच करे, आप उसके साथ खुश रह सकें। ऐसा बिल्कुल मत बनाए कि मतलब हमेशा परेशानी है यार क्या कर लिया, ये चल रहा है वो चल रहा है, उसके लिए मतलब वही है मैं कह रहा हूँ कि तैयारी को हमेशा ऊपर रखो, क्योंकि आपका करियर अगर बनेगा तो बहुत सारी चीज़ें आती रहेंगी, ठीक है। करियर नहीं बनेगा तो जो हैं आज वो भी छोड़ देंगे, ठीक है भाई साहब। और वो जो मतलब कहते हैं नहीं यार सर मेरा सच्चा प्रेम है, भाई सच्चा प्रेम है ये मैं मान रहा हूँ, लेकिन ये सच्चा प्रेम जो है ना वो आगे आगे आने वाले, मतलब ये सच्चे प्रेम जो है वो सौ में से सिर्फ दो चार ही हैं जो सक्सेसफुल हो रहे हैं, ठीक है ना, बाकी सिर्फ सबका कट रहा है, ठीक है। तो वो नहीं करना है। जितनी भी चीज़ें आपको लग रही रिलेट हो रही हैं उसको सबको किनारे करते हुए ये जो एग्ज़ाम है इसके लिए भैया पूरे ज़ोर से लग जाओ, ठीक है। कुछ भी करो, चौबीस घंटे में नौ घंटे अगर आप रोज़ दे रहे हो और अच्छे से तैयारी कर रहे हो तो अगला जो iit jam ये आने वाला है ये सिर्फ आपका है, ठीक है। अच्छी रैंक लाओ, बहुत ज़्यादा अच्छी रैंक लाओ, एक रैंक लाओ यार, ठीक है। मेरा भी सपना था कभी मैं एक रैंक के लिए पढ़ता था, नहीं हो पाया। अब कुछ लोग कहेंगे सर आपका नहीं हो पाया तो हमें क्यों बता रहे हो, ठीक है ना, आप हमारे ऊपर क्यों थोप रहे हो। मैं थोप नहीं रहा हूँ, मैं सिर्फ ये बता रहा हूँ कि मेरी अगर एक सौ साठ एक सौ सत्तर रैंक आ सकती है तो आपकी एक रैंक आ सकती है, क्योंकि मुझसे मुझसे कोई धीमा आदमी हो ही नहीं सकता यार, ठीक है ना। मैंने शून्य से शुरू किया था, आप तो ऐसा होगा कुछ ना कुछ तो जानते होगे, दस परसेंट पाँच परसेंट। मैं ऐसा था, मैं निगेटिव में था, शून्य भी शायद नहीं था, जो कॉन्सेप्ट आते थे वो भी गलत थे, ठीक है। तो वहाँ से शुरू करके एक सौ साठ एक सौ सत्तर रैंक लाया हूँ। तो मैं अगर कर सकता हूँ तो मुझे लगता है कि ऐसा आप भी कर सकते हो, ठीक। तो करने की कोशिश करो, ठीक है। और अगर किसी भी तरीके से, किसी भी एक्सटर्नल तरीके, कुछ भी होने से, अगर मान लेता हूँ मैं सिलेक्शन आपका नहीं होता है, ठीक है, लेकिन जो थ्रू आउट द जर्नी जो आपको एक नॉलेज मिलेगा वो बहुत ज़्यादा बड़ा अमाउंट होगा, ठीक है ना। आप कभी रिग्रेट नहीं करोगे इस तैयारी के बाद, ये मैं लिख के दे सकता हूँ, साइन कर सकता हूँ, ठीक है भैया। तो यही था, यही मैं बताने आया था कि iit jam में आपको जाना क्यों चाहिए, ठीक है, iit jam की स्ट्रेटजी क्या होनी चाहिए अगर आप आपसे आज से तैयारी शुरू कर रहे हो, ठीक। तो मैं अंशुमान अब चलता हूँ, धन्यवाद। कोई भी और कोई क्वेरी हो आपकी, ठीक है, इस एग्ज़ाम से रिलेटेड, कोई भी कोर्स से रिलेटेड, तो आप क्या करो, इस वीडियो के नीचे आप क्या करो, एक कमेंट डाल दो कि सर ये ये दिक्कत है, तो मैं ज़रूर रिप्लाई दूंगा, एक दिन दो दिन में ज़रूर मैं रिप्लाई दे ही देता हूँ, ठीक है ना। तो आपको रिप्लाई मिलेगा और सही सही सोल्यूशन मिलेगा, ठीक। तो मैं अंशुमान चलता हूँ, धन्यवाद।